Hello students, welcome to my channel learn programming language. C language की इस सीरीज़ में आपका स्वागत है। आज हम अपना फर्स्ट लेक्चर C language के इंट्रो के साथ स्टार्ट करने वाले हैं। तो हम C language के इंट्रो के साथ स्टार्ट करेंगे। तो get start C programming language. First में हम बहुत सारे टॉपिक कवर करेंगे इंट्रो में। जैसे फर्स्ट टॉपिक हमारा आता है history of C language, what is C. Third topic है why C language is so important. Fourth topic है step in C learning and फिर variables, constant एंड keywords के बारे में हम थोड़ी जानकारी लेंगे। फर्स्ट हम स्टार्ट करते हैं history of C. C language का इन्वेंट कहाँ हुआ? तो C language का इन्वेंट हमारा डेवलप जो हुआ वो A T and T S Bell Laboratory of USA in 1972। Bell Laboratory of USA में 1972 में फर्स्ट बार C language का इन्वेंट हुआ। C language को डिज़ाइन किसने किया था? डेनिस रिचर्ड ने। डेनिस रिचर्ड नाम के एक व्यक्ति ने C language को डिज़ाइन किया था। क्यों किया था डिज़ाइन? क्योंकि यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करने के लिए डेनिस रिचर्ड ने C language का इन्वेंट किया था। ठीक है, अब हम History के बारे में जान चुके हैं। अब हम जानेंगे What is C. C आखिर है क्या? What is C? C is a programming language. C एक programming language है। It is extremely popular, simple and flexible. C language बहुत ही सिंपल language है क्योंकि ये बेसिक language है। हम लोग जानते हैं C language programming language का बेसिक language है। ये बहुत ही पॉपुलर language है क्योंकि बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे वर्जन हमारे सब C language में डिज़ाइन किए हुए होते हैं। उनका कोड C language में डिज़ाइन किया जाता है। इसीलिए C language एक बहुत ही सिंपल और फ्लेक्सिबल और पॉपुलर language है क्योंकि ये बहुत फर्स्ट language है। इसीलिए C language हम लोग फर्स्ट में पढ़ते हैं कोई भी programming language को पढ़ने से पहले। अब हम लोग जानेंगे why C language is so important. हम लोग कुछ भी पढ़ते हैं तो हम लोग को ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि वो हमारे लिए क्या इम्पोर्टेंस रखता है, तब पढ़ने में और भी मज़ा आएगा। तो हम लोग ये जानना चाहेंगे कि why C language is so important. तो हम लोग शुरू करते हैं। First, C language, Oracle is written in C. Oracle बहुत ही फेमस सॉफ्टवेयर है जो कि जिसका coding जो है वो C language में लिखा हुआ है।
उसके बाद हम लोग जानते हैं core library of Android are written as. Core library हम लोग का एंड्रॉयड मोबाइल हो, कोई भी फ़ोन हो, एंड्रॉयड कोई भी चीज़ हो, तो उसका जो कोडिंग सॉफ्टवेयर होता है, जो कोडिंग होता है, वो हमारा C language में लिखा होता है। तो C language ऐसे भी हम देख रहे हैं कि बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर My S Q L is written in C, हमारे ये भी एक सॉफ्टवेयर है जो भी, जिसका भी कोडिंग सी में लिखा हुआ है। Almost every device drive are written in C. कोई भी ड्राइव, जैसे एज एग्जांपल हम लोग ले लेते हैं पेन ड्राइव, वो भी उसका भी कोडिंग हमारा C language में किया गया है। जिस प्रकार अगर हम कोई भी अपने पीसी में, अपने लैपटॉप में अगर पेन ड्राइव को इन्वेंट करते हैं, इजेक्ट करते हैं, तो हम लोग देखते हैं कि उसमें एक ड्राइवर इंस्टॉल होने लगता है, तो वो कोडिंग भी हमारा C language में किया हुआ है। तो हम लोग ये जानना बहुत ज़रूरी है कि C language क्यों इम्पोर्टेंट है। फिर हम लोग देखते हैं वेब ब्राउज़र, जैसे गूगल हो गया, क्रोम हो गया, ये सब वेब ब्राउज़र जो है ये हमारा C language ही इसमें बहुत बड़ा पार्ट इन्वेंट किया गया है, बहुत बड़ा कोडिंग पार्ट वेब ब्राउज़र का C language में किया गया है। और हम लोग तो पहले जान ही चुके हैं कि यूनिक ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करने के लिए C language को इन्वेंट किया गया था। तो हम लोग ये समझ चुके हैं कि C language क्यों इम्पोर्टेंट है। और स्टूडेंट्स, स्टूडेंट के लिए तो C language बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि कोई भी programming language को सीखने से पहले उसको C language सीखना चाहिए, क्योंकि वो हमारा बेसिक लैंग्वेज है। और बेसिक लैंग्वेज हमारा पहले सीख ले तो हमको कोई भी लैंग्वेज सीखने में बहुत ही आसानी होगा। अब इसके बाद हम आ जाते हैं स्टेप्स इन C language. अब C language में कौन-कौन से स्टेप्स होते हैं C language को लर्न करने में, सीखने में। तो हम लोग पहले देख लेते हैं alphabet, digit, special symbols. C language को शुरुआत करने में हम लोग को बहुत सारे अल्फ़ाबेट्स, डिजिट, स्पेशल करेक्टर ये सब पहले से ही उसमें डिफ़ॉल्ट किया गया है, पहले से ही डाला गया है कि ये सब हमारे C language में पहले से डाला गया है ताकि हमारा programming language और भी इजी हो जाए और भी हम programming language को अच्छे तरीक़ा से यूज़ कर सकें। फिर हमारा आता है constant, variables एंड keywords. किसी लैंग्वेज में सम constant है, variables है एंड keywords है जो पहले से ही डिफाइन किया गया है हमारे लैंग्वेज में, ताकि हम लोग को कुछ भी बनाने में, C language में कोई भी प्रोग्राम बनाने में हम लोग को इजी हो। फिर उसके बाद आता है इंस्ट्रक्शन। C language में बहुत टाइप के इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं। एज एग्जांपल हम लोग लेते हैं data type instruction, arithmetic instruction, ये सब इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं ताकि C language हम लोग का कोई भी कोडिंग प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सॉल्व करने में, कोई भी कोड को सॉल्व करने में सहायता करता है। तो ये इंस्ट्रक्शन बहुत टाइप के हो सकते हैं। हम लोग का एग्जाम्पल डेटा टाइप इंस्ट्रक्शन और अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन ले लेते हैं। अब इसके बाद हम लोग का स्टार्ट होता है प्रोग्राम, जिस प्रकार हम लोग कोड ब्लॉक्स, देवसी ये सब में प्रोग्राम हम लोग बना के देखेंगे हम लोग। तो हम लोग का ये लेक्चर C language क्यों इम्पोर्टेंट है, C language का इंट्रोडक्शन आज यहीं पर एंड होता है। आज का वीडियो लेक्चर यहीं पर हम एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में हम constant, वेरिएबल और keywords के बारे में विस्तार से बताएंगे। तो आज का और इसके बाद का अगला वीडियो लेक्चर मेरे चैनल में आपको मिल जाएगा। प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपके मोबाइल में आते रहे। शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए ताकि हमको पता चल सके कि हमारा वीडियो कैसा है, कैसा बना है। Thank you friends.